सुप्रभात प्यारे बच्चों, मेरा सभी अभिभावकों को, विद्वान शिक्षकगणों को सुप्रभात। प्यारे बच्चों, जैसे कि आप देख रहे हैं, कुछ महीने पहले हमने fit India movement run celebrate किया, जिसमें प्रतिदिन हमारे बच्चे दौड़ लगाते थे और उसकी एक वीडियो, उसका फ़ोटो विद्यालय को आप भेजते थे। उसी प्रकार से अब 9 दिसंबर से लेकर 16 दिसंबर तक छः दिन के लिए पूरा भारत, पूरे भारत के साथ केंद्रीय विद्यालय के सभी बच्चे फिट इंडिया वीक सेलिब्रेट कर रहे हैं और हमारे केंद्रीय विद्यालय नंबर दो रुड़की के बच्चे हर तरह के कार्यक्रम में बढ़ चढ़ कर भाग लेते हैं और अग्रणी रहते हैं। आपने फिर से साबित कर दिया कि यू आर द बेस्ट. बच्चों, मैं आपको कुछ छोटी छोटी बातें बताना चाहूँगा कैसे आप इस मुश्किल घड़ी में अपने आप को फिट रख सकते हैं। अपने आप को फिट रख सकते हैं आप। मेंटली फिट रखना आपको, और उसके लिए ज़रूरी है कि हमारा शरीर स्वस्थ रहे। हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा तो हमारे शरीर के हर नस में जो खून बहता है वो फ्रेश खून जाएगा, ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा। प्यारे बच्चों, हमें खुशी किस चीज़ से मिलती है? हमें एक काम ऐसा सोच लेना चाहिए जिससे हमें खुशी मिलती है। और मैं जानता हूँ कि जब आप स्कूल में पढ़ने के लिए आते हैं, आपको मैथ के टीचर पढ़ाने आते हैं, साइंस के टीचर पढ़ाने आते हैं, दूसरे सब्जेक्ट के टीचर पढ़ाने आते हैं, तो उसमें उतनी खुशी आप महसूस नहीं करते जितनी खुशी आप महसूस करते हैं कि हमारा गेम का पीरियड कब है, गेम्स स्पोर्ट का पीरियड कब है। तो गेम स्पोर्ट या उससे संबंधित जितनी भी एक्टिविटी आप करते हैं, फिजिकल एक्टिविटी, वो हमें मानसिक खुशी देती है। और जब हमें मानसिक खुशी मिलती है तो हमारे शरीर में ऑक्सीजन का जो लेवल है वो बेहतर हो जाता है। हम लोग प्रफुल्लित होते हैं, हमारे चेहरे पर चमक आ जाती है। तो मानसिक तनाव को दूर करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप लोग अपने आप को फिजिकली फिट रखें। फिजिकली फिट रखने के लिए आप प्रतिदिन खेलकूद से संबंधित, खेलकूद का मतलब यही नहीं है कि आपको क्रिकेट खेलना है, खेलकूद का मतलब यही नहीं कि आपको बैडमिंटन खेलना है। आप कुछ भी, आप अपने शरीर को अगर हिला डुला रहे हैं, अच्छे से उछल कूद कर रहे हैं और उसमें आपके सांस लेने का तरीका वो सही है, तो सारी क्रियाएँ खेल कूद में आती है। मैं आपको बताना चाहूँगा बच्चों, कि खेलकूद विभाग से या खेलकूद क्रियाओं से जो आपको अचीवमेंट होते हैं, वो वास्तव में खुशी देते हैं। जब एक छोटा बच्चा होता है, मैं कहूँगा कि जब वो पैदा भी नहीं होता, जिसको हम फीटस या भ्रूण बोलते हैं, शुरुआत में उसमें दिल बन जाता है और उसकी दिल की धड़कनें बहुत तेज़ होती हैं। 200 से भी ज़्यादा होती हैं उसकी दिल की धड़कनें। उसकी दिल की धड़कनों को कंट्रोल कौन करता है? उसका ब्रेक कौन है? उसका क्लच कौन है? उसका एक्सीलेटर कौन है? आप देखते हैं, जब भी कोई घटना हम देखते हैं, हमारे सामने अचानक शेर आ गया, कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई ऐसी घटना हमने कर दी, हमसे कुछ टूट गया, तो हमारे दिल की धड़कनें बहुत तेज़ हो जाती हैं। दिल की धड़कनें तेज़ होने से कई बार आप पसीना पसीना आ जाते हैं, कुछ बच्चे उसमें बेहोश तक हो जाते हैं। इसका मतलब आप मानसिक रूप से सुदृढ़ नहीं है, आप मानसिक रूप से मजबूत नहीं है। बच्चों, जब हमारे सामने घटनाएँ होती हैं तो हमारे दिल की धड़कनें क्यों बढ़ती हैं? क्योंकि हमारा जो दिमाग है वो उसको सोचने लग जाता है, उस क्रिया को सोचने लग जाता है कि ये क्या हो गया। और सोचने में क्या होता है कि दिल पर कंट्रोल छोड़ दे, जैसे हम लोग गाड़ी पर कंट्रोल अगर खोल दें, छोड़ दें तो गाड़ी अनकंट्रोल हो जाएगी। लेकिन फिर हम संयम करते हैं थोड़ी देर के लिए, हम अपने आप को सचेतते हैं, फिर हमारे दिल की धड़कनें कंट्रोल में आ जाती हैं। या कोई बड़ा हमें कहता है कि नहीं कोई बात नहीं, घबराने कोई बात नहीं है, सब ठीक रहेगा, तो हमारे दिल की धड़कनें फिर संयमित हो जाती है, नियमित हो जाती है। तो दिमाग हमारे शरीर का सबसे अहम हिस्सा है। दिमाग को हमें मजबूत रखना है, माइंड को हमें स्ट्रॉन्ग रखना है और उसके लिए हमें व्यायाम करते रहना चाहिए। हमारा शरीर स्वस्थ हो, हम हम अपने दिमाग में हमेशा सुविचार रखें, अच्छे विचार, पॉजिटिव विचार। हम कभी ना सोचें कि हमें किसी का बुरा करना है, किसी की निंदा ना करें और ये मान के चले उस प्रभु की, <clears throat> उस अल्लाह की, ईश्वर की हमेशा स्तुति करें। और एक छोटी सी प्रेयर है, इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमज़ोर होना, और कुछ नहीं मांगना ईश्वर से, इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास। तो जो अपना अपना विश्वास है, सेल्फ कॉन्फिडेंस, उसको हमेशा बनाए रखना है। और एक छोटा सा इस तरह की एक्टिविटी आप प्रतिदिन करिए जिसमें आपको लगे कि मुझे इसमें आनंद आ रहा है, मज़ा आ रहा है।
तो आप अपने मानसिक संतुलन को बनाए रखने के लिए व्यायाम ज़रूर करिए और अपने आप को फिट अवश्य रखिए। इसके साथ साथ आप अपने खान पान को भी संतुलित रखिए। आपका खान पान अच्छा होगा तो शरीर में किसी भी तरह की व्याधि, किसी भी तरह की बीमारी नहीं होगी। अक्सर कर जब हम बीमार होते हैं तो हम परेशान हो जाते हैं, व्याकुल हो जाते हैं। और बीमारी क्या होती है कि बीमारी हमारे मानसिक संतुलन को बिगाड़ देती है। तो हम अगर अच्छा खाना खाएँगे और तो स्वस्थ रहेंगे। फिर मैं कह रहा हूँ कि फिट इंडिया वीक में आप बढ़ चढ़ कर भाग लीजिए और आप हमेशा फिट रहेंगे। आप देखा जितने भी खिलाड़ी होते हैं वो फिट रहते हैं, स्वस्थ रहते हैं। और खेल की भावना का मतलब होता है कि हम टीम भावना में मिलजुल कर एक दूसरे को भाईचारे के रूप में लेकर के हम जैसे खेलते हैं, ऐसे ही आपको जीवन में भी आपस में मिलजुल कर रहने की ज़रूरत है। फिर से मैं कह रहा हूँ कि अपने आप को फिट रखने के लिए अपने आप को स्वस्थ रखना ज़रूरी है। शारीरिक स्वस्थ रहेंगे तो मानसिक रूप से स्वस्थ रहेंगे। तो फिर से आपको बच्चों ढेर सारी शुभकामनाएँ। आप बहुत अच्छा कर रहे हैं और इस फिट इंडिया वीक में बढ़ चढ़ कर भाग लीजिए। जय हिंद, जय भारत।